विराट कोली तो एक confirm हो गए पर इनके साथ कौन? यश दयाल uncapped हो सकते हैं, Cameron Green एक overseas हो सकते हैं, रज़त पाटीदार के बारे में भी सोचा जा सकता है, पर क्या मुहम्मद सिराज के बारे में सोचेंगे, क्या Glenn Maxwell के बारे में सोचेंगे, फाप्टु प्लेसी, कैप्टन रहे, पर क्या इनको रोकना चाहेंगे? RCB पिछली बार भी प्ले आफ में कौलिफाई किये थे, प्रदर्शन पहले से बहतर रहा है, कंसिस्टेंट रहा है, पर अब एक बार फिर रीबूट का बटन दबाएंगे, या काफी सारों को रीटेन करेंगे? That's the question, पर अकेले नहीं है, वो पंजाब की भी तो करनी है बात, क्योंकि नया कोच, नई सोच, नई अपरोच, अब उससे अगर चलेंगे तो फिर क्या ये किसी को भी रोकना चाहेंगे? 18 करोड वाला कोई है इनके पास क्या? Uncapped तो है, पर 18 करोड में capped, खिलाडी, कोई है अच्छे होगे, और enjoy कर रहे होगे हमारा content हम लगातार अच्छा बना रहे हैं, तो before I go further, फटावर से like करो, share करो, subscribe करो, comment करो, notification घंटी ज़रू बजा दो क्योंकि इतना तो team का इतना करना बनता है नहीं, बनता है बताओ, बनता है ना, तो फिल, let's do that, interestingly, at the time of recording, I mean, आज मैं गया था अपने बच्चे की PTM में, parents, teacher meeting, अच्छा था, वो भी अपना अलगी experience रहता है, so fortunately, सही था, बड़ी वाली मेरी बेटी का था, Arna का था, and she's done well, so thank you very much for all your wishes, ऐसे हमारी family को अपनी धुआओं में, अपनी prayers में रखा गए, thank you so much, अच्छा, आप ज़र बात कर लेते ह कि RCB की क्या कहानी है, RCB की कहानी बड़ी simple सी है कि कहानी, इस team का production जो है, I think कि क्योंकि उम्मीदे इतनी जएदा है, इस team की हमेशा ही high profile team रही है, for various reasons, marketing भी बहुत अच्छी रहती है, fan armies बहुत तगड़ी तगड़ी है, यह सालक अप नम्दे जो है, वो लगातार बना रहत है, तो कई बार जो ठीक ठाक सा production भी होता है, वो उसको recognize ने करते हैं, थो ज़्यादा critical होते हैं, सभी लोग इनके production को लेकर, क्योंकि consistently यह qualify तो कर रहे हैं, नहीं जीते हैं, trophy यह बात सच है, पर they are not a team जो qualify ना करती हो, या final तक ना पहुंची हो, they are a very decent team, generally, trophy के बिना है, य बरना फिर बात रह जाती है, मतलब कि यह काम पूरे से नहीं हुआ, तो इसमें सबसे पहली बात, जो है, 18 क्रोड पहला retention, without a shadow of doubt, it has to be Virat Kohli, क्योंकि यह team जो है, मतलब जैसे MSD, CSK, MSD, CSK, there are synonyms, simply, RCB is equals to Kohli, is equals to RCB is equals to Kohli, मतलब same ही तो हैं, क्योंकि इस खिराणी ने कभी मतलब franchise अपनी बदली ही नहीं है, एक मात्री ऐसे खिराणी है, जिरो ने IPL के इतने सारे सालों के एतिहास में, एक बार भी franchise नहीं बदली है, so that's Virat Kohli, तो 18 क्रोड पहला retention, done, अब दूसरे retention में, मेरा actually vote रहता, क्योंकि 14 क्रोड का retention है, so मेरा personal vote रहता Cameron Green को, तो खिराणी ब fantastic future ahead of him, he's a con player, तो 14 क्रोड में तो बनता है, पिछली साल भी तो आपने लिया थे ना, मता सारे सारे सतरा क्रोड रुपे, आपने खर्च किये थे इन पे, मैं कहना हो इनको रख लो क्योंकि अगर आपने इनको पूरे मैच खिला है, आपको मैच तो जिता के जाएंगे, कम से he'll be my second choice, तीसरे choice में मेरा होगा रज़त पार्टीदार, मैं कहूंगा रज़त पार्टीदार को रोक लो, क्योंकि पार्टीदार की मैं आपको बात दाता हूँ, एक तो अच्छा प्रदर्शन रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है, हालनकि जब अंतर राश्ट्री होंगे, तो यूल फाइंड कि यार, इंडियन बैटर्श आये ही नहीं मैदान में, ना वो सूरे कुमा यादा हुआ है, ना हर्दिक पंडे आये, ना वो इशान केशन स्लैश दिलक वर्मा, ना ही रूतुराजगायकवाद, ना ही श्रेया साययर, रिशाप पन, येशा स्व कल्प नहीं बचेगा, तो रजट पाटीदार 11 crore is not a bad deal actually, तो उनको तो मैं रोखना चाहूँगा, हो सकता है कि auction dynamics might actually take him higher, तो आपके 3 retentions हो सकते हैं, ये बड़े simple से हो सकते हैं, 18, 14, 11, विराट कोली, Cameron Green and रजट पाटीदार and I will stop there, कैब्ड खिलाडियों के लिए मैं वहीं रोख जाऊंगा, मैं नहीं सोच रहा हूँ, फाफ के बारे में, मैं नहीं सोच रहा हूँ, Glenn Maxwell के बारे में, in fact क्योंकि अगला retention 18 का है, मैं सिराज के बारे में भी नहीं सोच रहा हूँ, जाने दो यार, आकाश दी जाने दो, सबको जाने दो, सिरफ एक ऐसा खिलाडी है, ज प्रयास तो जरूर करूँगा, इनको 4 करोड़ों मैं अगर रोक सकूँ, और fortunately वो, उससे पहले वो test cricket ना खेल जाँगे, कैप्ड खिलाडी बन गए तो इनको भी नहीं रोक सकता, क्योंकि वो भी 18 करोड़ का retention में सो कोई नहीं बनता है, honestly, सिरफ दो ही ऐसे, मेरे विचार म उनको रोक लीजे, अगर वो भी capped हो जाते हैं, तो फिर राइट टू मैच कार्ड का इस्तमाल करके, आप आगे की तरफ बढ़ सकते हैं, अनुज रावत को अपनी thoughts में रख सकते हैं, आप सोच सकते हैं कि हम इंको रखना चाहते हैं, रखना है तो रख लो, मही पाल लोम चाहिए, RCB को क्या करना चाहिए, पंजाब की करते हैं बात क्योंकि पंजाब बड़ी कमाल की franchise रही है, अगर हम RCB को अंडर performer कह देते हैं, तो फिर तो पंजाब hasn't arrived yet, मतलब एक बार final खेले थे, उसके बाद तो handful of times है जब आप play-offs के लिए भी qualify करते हैं, टीम बड़ी entertaining brand of cricket खेलती है, इसमें कोई doubt नहीं है, पर सचाही है कि 11 कोच आ चुका है, नया कोच नहीं सोच नहीं approach के साथ, अब देखो भई है, नया नया आ आ गया है, Ricky Ponting is the 11th coach, क्योंकि अब शिखर धमन नहीं है, तो they are also looking for a captain, अब एक नया captain भी चाहिए होगा, 16 अलरडी हो चुके हैं, almost होतने हैं, आपका captain हो चुके हैं, कोच नहीं आ चुका है, तो अब मैं सोच नहीं है, यह किसको रोकिंग है, इन्होंने Sam Karan पे बहुत पैसे खर्च किया तो रोका था, पर उससे में Trevor Bayless थे, Trevor Bayless, English Connection, एन Liam Livingston भी थे, जॉनी बेस्टों भी थे, बड़ा solid English Chris Wokes भी आ गया दबा के English खिलाडियों को इन्होंने पसंद किया था, रोक के रखा था, पर you know how it happens, राइट, अब रिकी पॉंटिंग गया है, तो सब English खिलाडियों को दरवाजे पखड़ा कर दिया जाएगा, वो ना रूखने वाले किसी को इतने पैसों में, तो मुझे लगता है कि Sam Karan भ अर्षदीग को भी जाने देता हूं, राइट तो मैच कार्ड तो है ही, उसका सितमाल बाज में कर लूँगा, कितने की भी पढ़ें, 10, 11, 12, 14 करोड के पढ़ें, लेकिन 18 के तो मुझे नहीं लगता कि मेगा आक्शन में इंडियन फास बोलर को जाने वाला है, अनलेस वो ज अर्ष कि प्टाण होते हैं, तो मैं कहता फिर भी रोक लो, क्योंगे काप्तान के साथ आप वो ट्राशक्षन में नहीं जाना चाहते हैं, कि भई क्प्तान को रिलिस के और बाई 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 बैक्स कर लिए थे मिल जाये जाएंगे, हम उपिस ले आएंगे यार, सस् उसके अलावा मुझे लग नहीं रहा कोई 14 करोर का या 11 करोर का कोई खिलाडी वहाँ पर मौझूद है जिसको मैं रोक के यह सोचू कि मैंने बड़ा जबरदस काम किया है तो ऐसा कोई भी खिलाडी नहीं है रबस्मरंस सिंगे बारे में सोच सकता हूँ, अनकैप इंडियन है चार करोरो में मिल जाएंगे सारे घर के बदल डालूँगा यह सोच कि उतरना चाहिए कि हमें कोई नहीं चाहिए हमें कगिसुर अरबादा भी नहींच चाहिए हमें हर्शेब पटेल भी हमें आचिधीब भी नी चाहिए हमें उपर से बैटर कोई नहीं चाहिए हमें कोई चाहिए ही नहीं हम तो चलने हैं नई रसीरे से एक नई कहानी लिखने का प्रयास करेंगे जो भी लिखो आप तो मुझे ये लग रहा है कि पंजाब सिरफ अनकैपड एक दू इंडियन्स को रोक सकती है, उसके अलावा किसी को नहीं रोकेगी, इसका आर्थ यह होता है, जब इतने सारे पर्स के साथ, 120 करोड़ों में से अगर आठ चले भी गए, तो भी 112 करोड़ रुपे के साथ, जब यह आउक्शन में आएंगे, तो क्या ही धमा चोकडी मचाएंगे, यह उड़ा सप्राइस आया, उनको चाहिए था, कोई भी खिलारी चाहिए उनको, उनको आर्षदीब आपिस चाहिए, और आर्षदीब जो है, वो किसी फ्रेंचारी ने लगा दिया, 10 करोड़ रुपे, हमें चाहिए आर्षदीब, लख लो आर्षदीब, तो वहां पे यह ले जो सबकी सिस्टम से भार हो, कि दस करोड़ में इशान किशन जो है, वो फाइनली पंजाब के पास आए, मुंबई ने का, नहीं नहीं, हम तो इनके लिए खर्च कर सकते हैं, वी आर्षदीब आर्षदीब कर रहे हैं, फाइनल प्राइस पंजाब, क्या बोलोगे, वो कहें सोला करोड, अब मुंबई सोला करोड पे उनको नहीं देने वाली है, तो ये जो हैं ये पाटी पूपर, ये स्पॉलर बनने वाले हैं, बड़ा अच्छा काम ये करेंगे, जैसे हमेशा करते हैं, पर in terms of retention, not too many, not too many, ऐसा मुझे लगता है, आपको क्या लगता है, पंजाब भी डाल देते हो, तो फिर YouTube का करती है, वो Facebook क्या करती है, इनको कहता है, औरे ये तो भाई, इनको content पसंद आ है, तो let me serve this content, तो आपके पास आ जाएगा, क्योंकि मुझे लग रहा है, इसमें है थोड़ा सा लोचा है, कि हम वो notification घंटी बजाते, तो आप notification आती नहीं है, a lot of people have said the same thing, तो अगर आपके पास भी notification नहीं आ रही है इस वीडियो की, तो please like वाइक ज़रूर कर देना, फ्रदा शेर वेर कर ले न, ताकि अगली बार जो हमको अच्छा सा content बना है, तो आपके पास at least पहुँचतो जाए, क्या बोलते है, चलो आज के लिए अभी के लिए इत झाल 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